हाय फ्रेंड्स, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ Bhindi ki bhujiya. तो मैं ये Bhindi ले ली हूँ जो आधा किलो के आसपास है। तो मैं इसको धो के एक कपड़े में बिछा दी हूँ और इसको कपड़े से ही पोंछ पोंछ के मैं इसको काटूँगी चार भाग में, और इसको और चार भाग में काटूँगी। तो मैं इसी तरह से सारे Bhindi को काट लूँगी फ्रेंड्स। देखिए इस तरह से मेरे तरीके से काट के देखिए, एकदम ध्यान से देखिएगा मैं कैसे काटती हूँ। तो मैं हंसुए से काट रही हूँ, मुझे उतना चाकू से काटने की आदत नहीं है, तो मैं इसलिए मैं हंसुए से ही काटती हूँ। तो मैं इसको एक एक करके पोंछ पोंछ ले रही हूँ। इससे क्या होता है कि आ, हम इसको धोए हैं ना तो इसका गीलापन आ जाएगा, तो इसको पोंछ के ही इसको काटना चाहिए, क्योंकि इसमें जो चिपचिपा वाला होता है ना उस वो और ज़्यादा हो जाता है जो गीला काटने से। इसलिए मैं इसको सूखा करके ही काट रही हूँ, पोंछ ले रही हूँ। तो आप देख सकते हैं मैं छोटी छोटी सी Bhindi को ली हूँ। और आप ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि Bhindi जब भी लें तो छोटे आकार की लें। लेने से ये होता है फ्रेंड्स कि दो चार दिन रखने से वो कुछ नहीं होता है, वो ऐसे ही रह जाता है। इसलिए छोटे आकार की ही Bhindi लें और ध्यान दें कि जब भी आप भुंजड़ी बनाने के लिए Bhindi लें तो दो चार दो दिन कम से कम या एक दिन भी रख लें, इसके बाद ही बनाएं तो ज़्यादा गीलापन नहीं आता है। उससे क्या होता है कि अमचूर पाउडर ना नींबू डालने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। और मैं इस फ़ौरन काट ली हूँ। देखिए मिर्ची ले ली हूँ चार ठो और प्याज ले ली हूँ एक ठो बड़े साइज का, और ये Bhindi को काट ली है और कढ़ाई गरम कर दी है। तो देख सकते हैं मैं कढ़ाई गरम कर दी हूँ और इसमें मिर्ची डाल देती हूँ। और मिर्ची डालने के बाद प्याज व्याज डाल दी हूँ और इसको थोड़े से चला लूँगी। और ये जब गोल्डन ब्राउन हो जाए तो मैं इसमें कटे हुए Bhindi डाल दूँगी। तो कटे हुए Bhindi डालने के बाद मैं इसको थोड़ी सी चला दूँगी और इसको आप इस तरह से पलटिए चट्टू की मदद से। और इसको ढकना नहीं है फ्रेंड्स, ढकने से चिपचिपापन और ज़्यादा उभर के आता है, इसलिए इसको खुला ही पकाएं जब तक कि इसका गीलापन ना चला जाए। जो इसमें चिपचिपा सा होता है Bhindi में, वो अगर ढक देंगे तो वो ज़्यादा ही निकल आता है। तो इस वजह से मैं इसको नहीं ढकती हूँ, ऐसे ही चलाती हूँ। और कुछ देर बाद मैं इसमें थोड़ी सी हल्दी पाउडर डाल दूँगी कलर के लिए। वैसे तो मैं नहीं डालती हूँ, लेकिन आप सबको दिखाना है, इस वजह से थोड़ा फीका कलर आप लोग बोलेंगे कि ऐसे हल्दी भी नहीं डालती हैं, तो इस वजह से मैं डाल दी हूँ। और नहीं तो मैं कभी हल्दी नहीं डालती हूँ। जब भी इस तरह से मैं भुंजिया बनाती हूँ तो हल्दी नहीं डालने से और भी स्वादिष्ट लगता है और भी अच्छा लगता है। तो इस वजह से मैं नहीं डालती थी, लेकिन आप सबको दिखाने के लिए मैं इसमें डाल दी हूँ हल्दी पाउडर। तो देखिए, और मैं इसमें कुछ मसाले ऐड नहीं करूँगी, बस मिर्ची, नमक, तेल, हल्दी और प्याज, बस इतना ही डालूँगी और मेरी भुंजिया बनके तैयार हो जाएगी। तो और इसमें मसाले कुछ नहीं जाएंगे, बस मैं ऐसे ही सिंपल सी भुंजड़ी बना लेती हूँ और खाने में भी अच्छे लगते हैं। तो देखिए मेरी Bhindi ki bhujiya बनके तैयार हो गई है। कितना अच्छा कलर आया है और कितना अच्छा से पक गया है। आप देख सकते हैं कि इसमें कोई चिपचिपापन नहीं है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आज की रेसिपी? अगर पसंद आए तो like and subscribe my channel, और भी आप भी बनाएं इसी प्रकार से मेरे तरीके से एक बार। तो फ्रेंड्स।